आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So guys the question here is, यहाँ पे मुझे इसका IUPAC name लिखना है, nomenclature लिखना है, जिसमें मुझे कंपाउंड दे रखा है जिसमें कार्बन और कार्बन के बीच में हमारा डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। तो इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं एक्सपेंडेड फॉर्म। ये हमारा कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, इस पे हाइड्रोजन अटैच है और इसी कार्बन के ऊपर हमारा क्या है, फिनाइल रिंग अटैच है। इसको बना देते हैं कुछ ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दो हमारे पास क्या है, मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं इस कार्बन के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए अब जब भी nomenclature इस तरह का लिखना हो तो मुझे दिख रहा है यहाँ पे एक बेंजीन रिंग, ठीक है, और यहाँ पे दिख रही है मुझे ये चेन, ठीक है। तो इस चेन में क्या होता है, जब भी हमें चेन दिख रही है जिसके अंदर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो हमेशा यहाँ पे डबल बॉन्ड वाली लॉन्गेस्ट चेन को हम क्या करेंगे, एज अ सफिक्स यूज करते हैं, और उसके अंदर जो फिनाइल रिंग प्रेजेंट होगा वो हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ पे मिसलेनियस सब्स्टिट्यूएंट बन जाएगा, ठीक है, जो एज अ अब हमारा क्या यूज होगा, प्रीफिक्स यूज होगा। अब यहाँ पे मुझे दो सब्स्टिट्यूएंट्स मिल रहे हैं, एक तो यहाँ पे अगर मैं नंबरिंग ऐसे करूँ वन टू थ्री, तो मुझे वन पोजीशन पर डबल बॉन्ड, वन पोजीशन पर ये सब्स्टिट्यूएंट और टू पोजीशन पर ये। और अगर मैं नंबरिंग इस तरफ से करूँ वन टू थ्री, तो देखो इस लॉन्गेस्ट चेन की नंबरिंग अगर मैं कर रही हूँ तो अब टू पोजीशन पर डबल बॉन्ड, टू पोजीशन पर ये हमारा मिथाइल ग्रुप और थ्री पोजीशन पर ये। तो अब लोएस्ट लोकेंट रूल के अकॉर्डिंग हम ये नंबरिंग को कंसिडर नहीं करेंगे और यहाँ पे नंबरिंग ये वाली लेंगे जिसमें हमारे सब्स्टिट्यूएंट्स और डबल बॉन्ड को लोएस्ट नंबरिंग मिल रही हो, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या लिखती हूँ, यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट्स लिख देती हूँ। तो पहले हमारा क्या आता है, तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में देखिए हमारी जो बेंजीन रिंग है यहाँ पे फिनाइल की तरह यूज होगी और ये मिथाइल ग्रुप है। तो हमारा पहले क्या आता है, एम आता है, तो हम टू पोजीशन पर क्या लिखेंगे, मिथाइल ग्रुप को लिख देंगे, अल्फाबेटिकल ऑर्डर लिखेंगे। देन वन पर हमारा क्या लगा है, फिनाइल रिंग लगी है। अब हम सफिक्स ऐड करेंगे जो कि हमारी मेन चेन है जिसमें क्या है, तीन कार्बन है, तो प्रॉप और वन पोजीशन पर क्या लगा हुआ है मेरा, डबल बॉन्ड, तो इन। तो ये हो जाएगा हमारा फाइनल IUPAC name इस कंपाउंड का। सो आई होप आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।